हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से BSc PRO CLASSES में। दोस्तों आज की जो क्लास है वो Mathematical physics की क्लास है और क्लास नंबर है एट। और मैंने पिछली क्लास में आपसे कहा था कि भाई जो भी स्टूडेंट हमारे साथ में जुड़े हुए हैं और जो रेगुलर पढ़ाई यहाँ पे कर रहे हैं, किसमें, Mathematical physics हो, चाहे हो रियल एनालिसिस हो, या फिर अपने पास इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर डिफरेंशियल इक्वेशन हो, जो भी यहाँ पे जो स्टूडेंट है वो यहाँ पे रेगुलर पढ़ाई कर रहा है, ठीक है, तो वो क्या है कि अपना जो नाम है वो कमेंट में लिखें या फिर कमेंट कर दें वीडियो के बारे में, जो भी वीडियो अच्छी है, वीडियो है बेस्ट है, तो उससे क्या है कि आ, मैं नाम पढ़ लूँगा और आपका जो नाम है वो वीडियो में ले लिया करूँगा। जिससे क्या है कि जैसे कोई भी टॉपिक होता है उसको समझाने के लिए मैं पर्टिकुलर नाम लूँगा, तो उससे क्या है कि आप पढ़ रहे हो वहाँ पे वीडियो तो आपको अच्छा लगेगा कि हाँ भाई अपन पढ़ रहे हैं यहाँ पे, तो आपका नाम भी वहाँ पे लिया जाएगा। तो इससे क्या है कि आपको भी अच्छा लगेगा और मेरे भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से एकदम आ, सपोज करके, मान लो कि आपको मैं पढ़ा रहा हूँ, एकदम यहाँ पे सपोज करके आपको पढ़ाऊँगा तो मेरे को भी अच्छा लगेगा। और वैसे नाम है काफ़ी बच्चों ने नाम किए भी हैं कमेंट ऐसे, और लेकिन पूरे बच्चे जो पढ़ रहे हैं अभी प्रेजेंट में उन्होंने नहीं किए हैं। तो दो तीन बच्चे हैं जैसे आदिल हो गया, ठीक है, और अजय प्रजापति हो गया, और कई नाम है, अंकित सिसोदिया हो गया। तो यहाँ पे कई नाम हैं जो यहाँ पे रेगुलर पढ़ रहे हैं, इनका नाम मैंने यहाँ पे लिया है। और भी कई बच्चे हैं जो कि नाम अभी तक नहीं दिया है उन्होंने कमेंट में, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। फिर क्या है कि वहाँ से मैं नाम उठाऊँगा और यहाँ पे फिर मैं आपको बोल दिया करूँगा, ठीक है। तो उससे क्या है कि अच्छा लगेगा, वही, वही बात है। तो बस अब आज की क्लास को स्टार्ट कर देते हैं अपन। आज की जो क्लास है मैं आपको बता देता हूँ कि Mathematical physics की जो क्लासेज हैं वो रेगुलर चल रही हैं, आपको पता है, और जो रियल की क्लासेज हैं वो भी रेगुलर चल जाएँगी, थोड़ा सा वेट करें बस, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। वैसे रियल का जो कोर्स है वो तो लगभग होने वाला है, दो यूनिट बची हैं तो हो जाएँगे, एग्जाम से पहले आराम से ख़त्म हो जाएगा वो, कोई दिक्कत नहीं है। उसमें काफ़ी कुछ सिलेबस कवर करवा दिया है मैंने, मतलब यूनिट नंबर सेकंड वहाँ पे हो चुकी है, थर्ड भी हो चुकी है। और मैं आपको बताऊँ यूनिट नंबर सेकंड बहुत बड़ी थी उसमें, ठीक है, तो वो तो रियल की बात है, उसको छोड़ो, यहाँ पे अपन नहीं करेंगे उसकी बात। अब चलते हैं यहाँ पे आज के टॉपिक पर, ठीक है। आज का टॉपिक क्या है भाई, देखो हम यहाँ पे पिछली क्लास में भी ये पढ़ा है अपन ने कि हमारे पास में जो लांबिक है, ऑर्थोगोनल है, और हमारे पास में जो स्पेरिकल, जो गोलीय फ्रेम ऑफ रेफरेंस था, उसके कुछ अपन ने प्रॉपर्टीज़ पढ़े थे, ठीक है। कल की क्लास में उनकी प्रॉपर्टीज़ अपन ने पढ़ी थी। उसी प्रकार आज का जो टॉपिक है, आज का जो अपना काम है वो क्या है बताओ। यहाँ पे आज अपन करेंगे, हमारे पास में बच गए थे दो, हमारे पास फ्रेम ऑफ रेफरेंस बच गए थे, निर्देश तंत्र बच गए थे। कौन कौन से, एक तो बेलनी और एक हो गया कार्तीय। इन दोनों के गुणधर्म अपन ने नहीं लिखे थे। लेकिन अगर मैं बात करूं यहाँ पे बेलनी निर्देश तंत्र की और कार्तीय निर्देश तंत्र की, तो आप यहाँ पे जो गुणधर्म हैं वो खुद भी लिख सकते हो। कैसे बिल्कुल कॉपी पेस्ट करना है, जो पीछे लिखा था वो का वो करना है। लेकिन यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत चेंज ये करना है कि भाई देखो आपको जो कोऑर्डिनेट हैं, जो वैल्यूज़ हैं, वो तो आपको चेंज करनी पड़ेंगी ना भाई। जैसे बेलनी में कुछ अलग वैल्यू आएंगी, कार्तीय में अलग आएंगी भाई। कार्टेशियन को मतलब उसके कोऑर्डिनेट हैं, बेस वेक्टर हैं और हमारे पास स्केलर कोएफिशिएंट है, इनकी सबकी वैल्यू अलग अलग आएगी, तो वो फिर आपको चेंज करने पड़ेंगे, छोटे छोटे माइनर चेंज करने पड़ेंगे। बाकी पॉइंट वही हैं, आपको निर्देशांक लिखना है, इकाई सदिश लिखना है, अदिश गुणांक लिखना है, रेखीय अल्पांश लिखना है, पृष्ठीय अल्पांश लिखना है, वो के वो दस बारह पॉइंट हैं इसमें आएंगे, दस बारह पॉइंट वही किस में आएंगे, कार्तीय में आएंगे। आज का टॉपिक इतना ही रहेगा बस, आज ही क्लास में इतना ही पढ़ेंगे और फिर कल से अपन नया टॉपिक स्टार्ट कर देंगे इसी चैप्टर के अंतर्गत। और मैंने आपको पहले ही बोल दिया है कि रेगुलर पढ़ते रहिए हमारे साथ में और मज़ा आएगा। वैसे मेरे हिसाब से अभी तक आपको यहाँ तक क्लास नंबर एट तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, मेरे हिसाब से तो नहीं होगी कोई दिक्कत। तो बस इसी के साथ कंटिन्यू, कंटिन्यूस पढ़ाई करते रहिए और आपका काम होता चलेगा। सही बात है कि नहीं है बताओ? बिल्कुल सही बात है। तो अब चलें आगे, आगे चलें भाई। तो आज के टॉपिक को स्टार्ट कर देते हैं। हमारा जो बेलनी निर्देश तंत्र है उसके गुणधर्म स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको पता है कि पॉइंट नंबर कौन सा आएगा। सबसे पहले अपन यहाँ पे पॉइंट लिखेंगे, किसका, कोऑर्डिनेट का पॉइंट लिखेंगे। तो भाई यार देखो साथ के साथ बोलोगे मज़ा आएगा, इंटरेस्ट आएगा, आपको भी मज़ा आएगा और मेरे को भी मज़ा आएगा। बोलो भाई, बोल भाई संदीप, बोल संदीप भाई फटाफट बोल। यहाँ पे हमारे पास में जो फर्स्ट नंबर का है निर्देशांक। अब निर्देशांक एक एक सबसे पूछूंगा मैं भाई, जिन जिन के नाम मैंने अभी बोले थे उन सभी अगर जो क्लास ले रहे हैं अभी उन सभी से पूछूंगा, अपनी जगह पर बोलना। अब देखो निर्देशांक है, अब निर्देशांक बोल भाई संदीप, निर्देशांक क्या होंगे? अब एक बात बता कि यहाँ पे बेलनी निर्देशांतर की अपन बात कर रहे हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा सोच, थोड़ा सा सोच कि हमने यहाँ पे बेलनी निर्देशांतर में क्या पढ़ा था। तो यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट है हमारे पास देखो you one, you to और you three है। अब बता भाई मेरे को फटाफट बता भाई संदीप, यहाँ पे निर्देशांक हैं वो क्या हैं? यहाँ पे जो निर्देशांक थे बेलनी में वो थे हमारे पास में रो, सही बात नहीं है भाई, रो फाई जेड, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हमारे पास में जो कोऑर्डिनेट है वो रो फाई जेड है, ठीक है। अब भाई दूसरा पॉइंट हमारे पास आता है इक्कीस सदिश। अब ये बताएगा अंकित, अंकित सिसोदिया बताएगा इसको। तो यहाँ पे इकाई सदिश की अपन बात करते हैं, तो इकाई सदिश में अंकित सिसोदिया भाई फटाफट बोल क्या है इसका नाम। यहाँ पे देखो E one cap, E two cap और ई थ्री कैप, ठीक है, is equal to में अपन बात करते हैं। देखो यहाँ पे ई कैप रो है और ई कैप रो यहाँ पे फाई आ जाएगा और ई कैप जेड आ जाएगा, ठीक है, E one E two E three है। और यहाँ पे अपन बात करते हैं, आपको पता है इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं क्या, देखो भाई फटाफट बोलो, यहाँ पे रो कैप, फाई कैप और जेड कैप, यही काम करना है बस, अपन को डिट्टो काम करना है। हाँ भाई आदिल, हाँ भाई आदिल का नंबर आ गया भाई। तीसरा पॉइंट बता भाई फटाफट, अदिश गुणांक का मान बता इसमें फटाफट बता, अदिश से जो गुणांक का है अदिश गुणांक का मान बता इसमें। अदिश गुणांक क्या होता है आपको पता है कि यहाँ पे H one H two H three होता है, बिल्कुल सही है। इसमें अपन बात करते हैं, देखो हमारे पास में जो कोऑर्डिनेट है रो फाइव जेड के रूप में है, तो एच रो, ठीक है, एच फाइव और एच जेड। अब मेरे को वैल्यू चाहिए बताओ, इसमें H rho H phi H Z की वैल्यू बताओ भाई फटाफट। तो यहाँ पे आपको पता होगा कि वन रो वन, सभी अपनी जगह पर बोलो इसको, ठीक है। इससे क्या है कि आपका रिवीजन भी साथ के साथ हो जाएगा और आपको याद भी साथ के साथ हो जाएगा, काम खत्म हो जाएगा हमारा साथ के साथ। अब चलिए हमारे पास भाई, हाँ भाई, हाँ भाई, अब किसका नंबर है भाई, हमने किसका नंबर, अजय प्रजापति का नंबर है भाई। अजय प्रजापति भाई फटाफट बोलिए यहाँ पे कि हमारे पास में जो रेखीय अल्पांश का जो मान है, रेखीय अल्पांश का जो मान है, पहले तो सबसे पहले ये बता कि रेखीय अल्पांश का फॉर्मूला क्या होता है। सबसे पहले आपका काम है वो ये है कि रेखीय अल्पांश का फॉर्मूला बताइए। तो रेखीय अल्पांश का फॉर्मूला होता है D L one is equal to हमारे पास में एच वन और डी यू वन होता है। इसी प्रकार अगर हम डी एल टू की बात करते हैं तो H two D U two की बात करते हैं, और डी एल थ्री की बात करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास H three D U three हो जाएगा। बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत थोड़ी है इसमें। अब बात करते हैं हमारे पास डी एल वन। अब ये जो रेखीय अल्पांश है इसकी वैल्यू चाहिए हमें बेलनी निर्देश तंत्र के रूप में, तो वही बात है, बस सिंपल सी बात है। और वो क्या है हमारे पास, देखो इसको यहाँ लिखते हैं, देखो डी एल वन है, वन की जगह लिखेंगे rho, D L rho, rho का मान बताओ, एच वन का मान कितना है, वन है, तो यहाँ पे एच वन आ जाएगा, एच वन का मान वन आ गया, और डी यू वन है तो डी यू रो आ जाएगा। तो बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। डी यू की जगह क्या आ जाएगा, you one हमारे पास क्या है, रो है, तो यहाँ पे आ जाएगा डी रो आ जाएगा। उसी प्रकार देखो डी एल टू है तो डी एल टू की जगह लिख देंगे डी फाइव लिख देंगे, और एच टू का मान क्या है हमारे पास, देखो एच टू का मान एच रो है हमारे पास कितना है, देखो ये है रो, मल्टीप्लाई में H U two, U two का मतलब देखो यहाँ पे फाइव है, तो डी बिल्कुल सिंपल है यार, वही कॉपी पेस्ट कर रहे हैं फटाफट। और डी एल और हमारे पास क्या है थ्री है, थ्री की जगह क्या रखेंगे अपन, जेड रखेंगे, तो जेड रख दो, और हमारे पास में इसका मान वन आ गया, और डी यू थ्री का मान कितना है, वही जेड है, डी जेड आ जाएगा। तो चार पॉइंट हमने कर लिए, फटाफट बातों ही बातों में चार पॉइंट कर लिए। तो मैंने अभी जिन बच्चों का नाम लिया है वो अब थोड़ी राहत की सांस ले सकते हैं, ठीक है। अब सभी बोलेंगे, सभी जितने भी स्टूडेंट लाइव पढ़ रहे हैं या जो भी हमारे पास रिकॉर्डेड देख रहे हैं, सभी बच्चे बोलेंगे, एक साथ बोलेंगे, जो भी पॉइंट में नाम लूँगा अपनी जगह पर ईमानदारी से, अपनी जगह पर ईमानदारी से फॉर्मूला बोलेंगे, एक साथ बोलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे फटाफट बोलेंगे, सभी बच्चे बोलेंगे। जो हमारा फिफ्थ पॉइंट आएगा वो क्या है, हमारा है पृष्ठीय अल्पांश का है। अब देखो ऐसे काम नहीं चलेगा, सभी को फॉर्मूला याद होना चाहिए, और वीडियो तभी देखें जब पीछे का याद हो सब कुछ, तभी मज़ा आएगा, अन्यथा मज़ा नहीं आएगा। पहले बोल दिया है मैंने, कंडीशन है यहाँ पे, टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई है यहाँ पे। तो फटाफट बोलिए सभी, यहाँ पे हमारे पास में पृष्ठीय अल्पांश का जो फॉर्मूला डी एस होता है वो क्या होता है, H one H two और D U one D U three, U three नहीं यू टू. अब यहाँ पे मैंने अभी तक दो जो मैंने अभी आपको पढ़ा दिए हैं, कौन से पॉइंट है हमारे पास में, लांबिक और गोलीय के लिए, वहाँ पे मैंने ये बताया नहीं है। और यहाँ पे इसमें आप स्टार लगाओ पृष्ठीय अल्पांश में और एक एक चीज़ को समझो ध्यान से इंटरेस्ट के साथ में। कैसे, यहाँ पे हमने शायद पीछे लगाया नहीं है, शायद D S one D S two लगा दिया इसको, थोड़ा गलती वहाँ पे हो गई थी, मैंने वहाँ पे ध्यान नहीं दिया। तो यहाँ पे गलती अपन ने ये कर दी है कि इसका जो डायरेक्शन है ना, यहाँ पे जैसे अपन यहाँ पे एच वन एच टू लिख रहे हैं और D U one D U two लिख रहे हैं, तो यहाँ पे अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि सर यहाँ पे जो डी एस, देखो यहाँ पे एच वन था, एच टू था, एच थ्री कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे डी एल वन आ रहा है, एच वन एच, सारे जो हमारे पास कोऑर्डिनेट है वन वन के रूप में है, टू टू के रूप में है, लेकिन यहाँ पे वन टू और वन टू के रूप में आ रहे हैं। तो यहाँ पे क्या लिखें फिर, यहाँ पे क्या लिखें, तो यहाँ पे आप सिंपली डी एस वन टू भी लिख सकते हो, डी एस वन टू भी लिख सकते हो, ध्यान से सुनो इस बात को, वन टू भी लिख सकते हो। और यहाँ पे अपन बात करें ना, तो यहाँ पे जो डायरेक्शन है डी एस जब वन टू होगा तो आप यहाँ पे थ्री लिखो, यहाँ पे क्या लिखो, थ्री लिखो, क्योंकि हमारे पास में जो पृष्ठीय अल्पांश होता है, हमारे पास में जो एक तरीके से क्षेत्रफल है पृष्ठीय, ठीक है, तो हमारे पास में पृष्ठीय जो अल्पांश होता है इसकी जो डायरेक्शन होती है, जैसे वन टू होगा तो थ्री की तरफ होगा, अगर वहाँ पे टू थ्री होगा तो वन की तरफ होगा, इस प्रकार इसकी डायरेक्शन रहती है। ये मैंने आपको पॉइंट पहले बताया नहीं था, तो अब मैंने आपको बता दिया है। तो आप इसको इस प्रकार, या, यानी कि अगर सिंपली अगर आप आपका जो स्टैंडर्ड है उसको आप नॉर्मल रखना चाहते हो तो यहाँ पे आप सिंपली वन टू लिख दो, डी एस वन टू कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सही है, कोई गलत नहीं करेगा आपका। लेकिन अगर आप थोड़ा स्टैंडर्ड अप करना चाहते हो, लेवल को बढ़ाना चाहते हो, तो यहाँ पे आप थ्री कर सकते हो, ठीक है, उससे क्या है कि आपको स्टैंडर्ड बढ़ जाएगा। अब बात करो सिंपल यहाँ पे बेलन निर्देशांतर की, तो यहाँ पे बताओ भाई फटाफट एच वन एच टू का मान बताओ और डी एस थ्री। अब यहाँ पे डी एस थ्री क्या होता है आप बताओ भाई, डी एस थ्री जेड होता है यहाँ पे, is equal to H one H two की वैल्यू देखो, एच वन का वन होता है, एच टू का रो होती है, तो रो यहाँ पे आ जाएगा, और डी यू वन वही डी यू वन का मान कितना है, डी रो, और मल्टीप्लाई में यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे डी यू टू मतलब डी फाइव, खत्म। अब बात करते हैं इसी प्रकार, देखो यहाँ पे आगे चलते हैं तो डी एस लिख दो यहाँ पे, और बात करते हैं यहाँ पे एच वन एच टू था ना, तो यहाँ पे अब क्या करेंगे एच वन एच थ्री कर देंगे, तो एच वन एच थ्री और D U one D U three. तो यहाँ पे देखो एच मतलब यहाँ पे एच वन एच थ्री है, तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे एच टू आ जाएगा, एच टू आ जाएगा यहाँ पे, और एच टू का मतलब क्या है, एच टू का मतलब है फाइव है हमारे पास में, एच वन एच थ्री का मान वन ही है, तो यहाँ पे आ जाएगा सिंपली डी रो और डी जेड आ जाएगा। इसी प्रकार अपन बात करें D S is equal to H two H three की, तो यहाँ पे आ जाएगा D U two D U three और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास देखो सिंपल ये क्या है, यहाँ पे वन आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा डी एस और रो आ जाएगा यहाँ पे। इज इक्वल टू में H one H two H three तो रो और डी यू टू का मान कितना डी फाइव है और इसका मान डी जेड है। तो इस प्रकार आप यहाँ पे बिना किसी दिक्कत के बिल्कुल कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, जो हमने पहले समझा था वही काम कर रहे हैं अपन। तो यहाँ पे पाँच पॉइंट अपने लिख दिए हैं और देखो यहाँ पे सभी को पता होना चाहिए अपन कर क्या रहे हैं। कईयों को तो ये लग रहा है भाई कर रहे हैं, जो करा रहे हैं वो कर रहे हैं। अरे भाई थोड़ा समझो, क्वेश्चन को समझो, और जो क्वेश्चन को समझेगा नहीं उसको आंसर करने से फिर मतलब क्या है बताओ। भैया आप आंसर यहाँ पे सीख रहे हो और सिंपल आंसर है, यहाँ पे कहीं भी दिक्कत अपने अभी तक कोई ऐसा कठिन काम नहीं किया है जो आपको समझ में नहीं आए। बस अपन कर क्या रहे हैं सिंपल उसका प्रॉपर्टीज ज्ञात कर रहे हैं, गुणधर्म पढ़ रहे हैं अपन, और गुणधर्म में ये पॉइंट पढ़ रहे हैं जो अपन ने पहले निकाल रखे हैं। अब आगे चलते हैं भाई, इसी प्रकार अपन आयतन के लिए निकालते हैं तो पेज को चेंज करना पड़ेगा, पेज चेंज कर लेते हैं। अब यहाँ पे सिक्स पॉइंट किसका आएगा बताओ, सभी बोलेंगे एक साथ बोलेंगे। सिक्स पॉइंट है हमारे पास आयतन अल्पांश का, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है भाई साहब। तो अल्पांश लिख देंगे यहाँ पे आयतन अल्पांश। फॉर्मूला बताइए सभी, फॉर्मूला होता है इसका डी टो बराबर में H one H two H three, D U one D U two और डी यू थ्री, ये फॉर्मूला होता है, आप सभी जानते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अपन बात करेंगे डी टो है हमारे पास, अब इसके इस, किसके लिए बात कर रहे हैं, बेलनी निर्देश तंत्र के लिए बात कर रहे हैं। तो H one H two H three का मान आपको होता है वन वन और इसका होता है रो, ठीक है, और डी रो डी फाइव और डी जेड, बस ये कहानी खत्म। ये हमारे पास आयतन अल्पांश हो गया। आगे चलते हैं भाई साहब, सातवां पॉइंट निकालते हैं। सातवां पॉइंट क्या कहता है, सातवां पॉइंट कहता है हमारा अवकलज संकारक, अवकलज संकारक है। तो अवकलज संकारक क्या कहता है बताओ, अवकलज संकारक है उसका फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, अब याद तो करना पड़ेगा। मैंने आपसे बोल दिया था कि याद तो करना पड़ेगा, तो याद कर लिया होगा आपने, आशा करता हूँ। वैसे मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से बताया था, देखो याद करने के लिए कैसे बोला था बोलो। यहाँ पे सिंपल देखो अवकलज संकारक को अपन दर्शाते हैं डेल से। यहाँ पे मैंने कहा था कि ई वन अपॉन में एच वन, ठीक है, डेल अपॉन में डेल यू वन, ये था। आप इसको एक को याद कर लो भाई, ई वन अपॉन में H one del U one. अब इसको केवल आपके माइंड में आप ये रखो कि हमें अवकलज संकारक है उसका जो टर्म है, उसका जो फॉर्मूला है वो ऐसे याद करना है कि हमें डेल बराबर ई वन अपॉन में एच वन और यहाँ पे डेल यू वन याद करना है। ये याद कर लो। उसके बाद में जो आगे के टर्म्स हैं पॉजिटिव में यहाँ पे प्लस में E one upon E two लिख देंगे, यहाँ पे ई टू एच टू और डी यू अपॉन में डी यू टू, बस यहाँ पे एक टर्म्स याद कर लो आप, उसके बाद में बनाते चलो आगे। इसी प्रकार के आगे के फॉर्मूले हैं, कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। अब बताओ यहाँ पे सिंपली देखो डेल ई वन का मान क्या है हमारे पास, ई वन का जो मान है हमारे पास वो है ई कैप हमारे पास है, और यहाँ पे रो लगा दो, ठीक है, यहाँ पे रो लगा, यहाँ पे कैप भी लगा सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे इकाई सदिश की बात कर रहे हैं अपन, तो यहाँ पे आएगा ई रो अपॉन में एच वन का मान कितना है, वन था, तो यहाँ पे सिंपली क्या आ जाएगा डी यू वन का मान कितना है, डी रो है, तो रो लिख दो। अब तो वैल्यू रखनी है बस, उसके बाद में कुछ काम नहीं है। अगर ये फॉर्मूला आपको याद है ना, नीचे के जो फॉर्म मतलब नीचे का जो क्या है सिंपल वैल्यू रखनी है, तो वैल्यू तो रख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो यहाँ पे अब ई टू की बात करते हैं तो ई टू में क्या आएगा, देखो ई कैप आएगा हमारे पास में, ई टू क्या रो, तो रो अपॉन में एच टू का मान बोलो भाई रो होता है, तो डी अपॉन में डी यू टू का मान कितना हो गया, डी यू टू का मान हो गया डी रो हो गया हमारे पास सिंपली, प्लस में ई कैप जेड अपॉन में एच थ्री का मान वन है और यहाँ पे यू थ्री का मान कितना है, डी जेड है। तो यहाँ पे सिंपली वैल्यू रख दी है। अब देखो कई गुरुजी हैं, कई गुरुजन हैं, वो इसको इस प्रकार भी लिख देते हैं, तो यहाँ पे एग्जाम में अगर आपसे इस प्रकार पूछ लिया जाए तो आप घबराने की आवश्यकता आपको नहीं है। और पहले आप पहले भी मैंने आपको इसको बता दिया है इस प्रकार, ठीक है। इस प्रकार भी आपसे एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए तो आपको घबराने की आवश्यकता यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इस प्रकार भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, यानी कि simply rho cap, phi cap, Z cap, इस प्रकार भी आपसे एग्जाम में पूछ सकता है अवकल संकारक। बिल्कुल सही है। आगे चलो भाई, आगे चलते हैं। अब देखो एक बात, एक बात मैंने आपको कल भी बोली थी और आज भी बोल रहा हूँ कि हमारे पास में जो अवकल संकारक के बाद में जितने फॉर्मूले हैं ना, ये एक तरीके से जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। अब जैसे अवकल संकारक है, अब अगला पॉइंट बोलो भाई सभी, अगला जो पॉइंट है वो हमारे पास अदिश प्रवणता का है, ग्रेडियंट का फॉर्मूला है। अब अदिश प्रवणता का फॉर्मूला है वो आपको कब याद होगा, जब आपको अवकल संकारक का फॉर्मूला याद होगा तो आपको अदिश प्रवणता का फॉर्मूला बिल्कुल दो मिनट में याद हो, चुटकी बजाते हुए याद हो जाएगा। कैसे, अभी बताते हैं भाई। देखो भाई देखो ग्रेडियंट और फाई होता है इसका फॉर्मूला, यानी कि अपन बात करते हैं डेल और डॉट और फाई की बात करते हैं अपन यहाँ पे। तो एक बात बताओ, यदि अपने पास डेल का मान हमको याद है, क्या है, ई वन अपॉन में H one del U one, ठीक है, तो वहाँ पे अगर उसको फाई के सापेक्ष में उसको अपन ऑपरेट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वो हमारे पास में अदिश प्रवणता बन जाएगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखोगे तो काम बनेगा भाई। कैसे, एक बात का और ध्यान रखना है कि हमारे पास में यहाँ पे फाई के रूप में हमारे पास में निर्देशांक उपस्थित है, देख लो आप, ये रहा फाई। तो इसको क्या करते हैं अपन, फाई को एफ से प्रतिस्थापित कर देते हैं, मतलब समझने के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसको एफ से निरूपित कर दो, मतलब एफ से प्रतिस्थापित कर दिया अपन ने, क्योंकि वो मिक्स ना हो, इस पर अपन को पहचानने में दिक्कत नहीं हो कि ये कोऑर्डिनेट है या फिर हमारे पास फाई फंक्शन है, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसको प्रतिस्थापित कर दो और उसके बाद में तो यहाँ पे सिंपल वैल्यू रखनी है आपको। तो यहाँ पे कितना जाएगा, एफ इज इक्वल टू, बिल्कुल डिट्टो रखना है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक खाली स्थान दिख रहा है ना आपको, ब्लैक स्थान, यहाँ पे जो रिक्त स्थान दिख रहा है, ब्लैक स्पेस मतलब ब्लैंक स्पेस दिख रहा है, वहाँ पे आपको केवल एफ पुट कर देना है और कुछ नहीं करना है आपको। देखो यहाँ पे सिंपल डिट्टो, अब कॉपी पेस्ट अपन यहाँ से नहीं करेंगे, यहाँ से नहीं करेंगे, यहाँ से करेंगे सीधा कॉपी पेस्ट। कैसे, अब देखो यहाँ पे लिखना है ना अपन को सीधा, तो यहाँ पे देखो ये लिखो, इसको काट दो आप और यहाँ लिखो रो कैप और डी अपॉन में जैसे डी रो है ना, तो यहाँ पे एफ लिख दो और अपॉन में डी रो ऐसे कैसे लिख दो, और प्लस में यहाँ पे जो फाई कैप है उसको ऐसे कैसे लिख दो, और यहाँ पे आप वन अपॉन में जो रो है उसको भी ऐसे कैसे लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे डेल एफ लिख दो अपॉन में डेल फाई, बिल्कुल सही है। प्लस में जेड कैप ऐसे कैसे, और डेल यहाँ पे है और यहाँ पे कितना एफ की, यहाँ पे एफ लिख दो और अपॉन में डेल जेड। अब देखो ये हो गया दिस प्रवणता। अब देखो बात सही है कि नहीं है, मैंने क्या कहा आपसे, मैंने आपसे एक ही बात कही है कि अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो ये फॉर्मूला आप यहाँ पे आंख बंद करके लिख सकते हो, इसकी गारंटी है। तो दो फॉर्मूले हो गए, एक तो अपना पास से ये सातवां और आठवां हो गया, ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, मतलब अगर आपको सातवां याद होगा तो आठवां अपने आप लिख सकते हो। अब देखो अगला जो पॉइंट है नौवां, सभी बोलेंगे एक साथ बोलेंगे, जैसे जयकारा नहीं लगाते क्या अपन, भाई कहीं पे यात्रा में जाते हैं, पद यात्रा में, तो वहाँ पे जयकारा लगाते हैं एक साथ, ठीक है। तो जैसे किसी भी देवी देवता का जो अपने पास पद यात्रा निकलती है उसकी एक साथ जयकारा लगाते हैं, तो उसी प्रकार यहाँ पे अब आप जयकारा लगाओ नौवे पॉइंट का। नौवा पॉइंट कौन सा है भाई, सभी बोलेंगे सदिश क्षेत्र का डाइवर्जेंस, सदिश क्षेत्र का डाइवर्जेंस, इस प्रकार जयकारा लगाओ। और यार देखो यार मैं बताऊं आपको सही बात, मैं इस तरीके से क्यों बता रहा हूं आपको, मतलब इस तरीके से पढ़ाने से क्या है, इस तरीके से पढ़ाने से बच्चे को लगता नहीं है कि अपन फिजिक्स पढ़ रहे हैं। वो मतलब इंटरेस्ट के साथ में पढ़ेगा तो उसको लगेगा नहीं कि अपन कितनी डिफिकल्ट चीज़ है, उसको पढ़ ली अपन ने और वो अपन को समझ में भी आ गई। ये है एक तरीका, ये है एक तरीका पढ़ाने का। अब आपको अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए सर शानदार तरीका है पढ़ाने का, ठीक है। मतलब दिल से आवाज़ निकलनी चाहिए, दिल से। अगर आप दिल से आवाज़ निकलेगी कि वास्तव में मज़ा आ रहा है सर पढ़ने में, तो बस यही चाहिए मेरे को, यही चाहिए। और जो कमी है उसको भी बताइए कि ये सर ये कमी है, इसको आप दूर करो, बस ये कमी है, ठीक है, उसको भी अपन दूर करेंगे। तो चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं नवे पॉइंट की, सदिश क्षेत्र का डाइवर्जेंस। अब यहाँ पे कई बच्चों के दिमाग में सवाल आता होगा सर डाइवर्जेंस है, ये तो हमारे पास में इंग्लिश वर्ड है, अगर इसकी हिंदी वर्ड की बात करी जाए तो वो क्या होता है? तो जी भाई हम बताते हैं आपको, आपने पूछा और हमने बता दिया, ये बात है। यहाँ पे देखो डाइवर्जेंस को बोलते हैं अपसारिता, क्या बोलते हैं हिंदी में, अपसारिता। अब ये नॉलेज की बात है, बाकी एग्जाम में आपको डाइवर्जेंस ही आएगा, चाहे हिंदी मीडियम हो चाहे इंग्लिश मीडियम हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे मैंने आपको कल एक ट्रिक के माध्यम से डाइवर्जेंस का फॉर्मूला याद करवाया था। अब कई बच्चों को याद हो गया होगा और जिन बच्चों को याद नहीं हुआ है घबराने की आवश्यकता नहीं है, आज याद कर लेना, ठीक है। तो डाइवर्जेंस का जो फॉर्मूला है वो क्या कहता है, divergence A vector is equal to, देखो यहाँ पे बात करते हैं अपन, हमारे पास में डेल वेक्टर डॉट में ए वेक्टर। अब यहाँ पे मैंने क्या कहा था आपसे, अब इतना तो आपको करना पड़ेगा। देखो ये इसमें क्या है, इसमें तो सिंपल डाइवर्जेंस लिखा है और डेल डॉट ए वेक्टर लिखा है। यहाँ पे आपको थोड़ा याद करना पड़ेगा। देखो वन अपॉन में H one H two H three. अब देखो स्टार्टिंग तो याद करना पड़ेगा आपको थोड़ा बहुत तो यार, अब इतना तो है नहीं कि मैं आपको घोट के पिला दूंगा भाई हाँ ये याद हो जाएगा इस प्रकार। तो यहाँ पे देखो इस प्रकार अपन बात करते हैं अंदर की तरफ, तो यहाँ पे आप देखो एक पॉइंट समझ लो आप, फर्स्ट पॉइंट है उसको समझ लोगे ना तो फिर अंदर के जो तीनों पॉइंट है वो आप बना सकते हो। भाई एक तो बना लिया, अंदर के दो, दो बचे हैं उनको आप बना लोगे आराम से। यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट की बात करते हैं इस प्रकार। तो पहला पॉइंट कैसे याद करेंगे, सभी सभी थोड़ा ध्यान से देखेंगे। यहाँ पे देखो सिंपल लिखो डेल अपॉन में डेल you one, उसके बाद में यहाँ पे लिखो ए वन। अब यहाँ पे ए वन लिख दिया, उसके बाद में लिखो आप एच टू एच थ्री। यहाँ पे पहला याद कर लिया आपने, तो यहाँ पे देखो समझने की बात क्या है कि यहाँ पे देखो you one है, यहाँ पे ए वन है, यानी कि देखो यहाँ पे आप प्लस में लिखोगे, यहाँ पे डेल अपॉन में डेल you to, तो यहाँ पे सिंपल है ए टू आएगा। उसी प्रकार यहाँ पे प्लस में लिखोगे आप डेल अपॉन में डेल you three, तो यहाँ पे ए थ्री आएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं हमारे पास में देखो एच टू एच थ्री लिख दिया भाई, एच टू एच थ्री लिख दिया, फिर एच वन एच थ्री लिख दो भाई, एच वन एच थ्री लिख दो, उसके बाद में बचा क्या एच वन एच टू लिख दो बस। अब इसमें याद करने की कोई बात है क्या? इस प्रकार अगर टुकड़ों में याद करोगे ना तो आपको अल्टीमेट तरीके से मज़ा भी आएगा और यहाँ पे आपको समझ में भी आएगा साथ के साथ, इसकी गारंटी अपनी है। तो यहाँ पे बताओ कोई दिक्कत नहीं है इसमें, कुछ भी दिक्कत नहीं है मेरे हिसाब से तो। अब देखो यहाँ पे अगर अपन बात करते हैं बेलनी निर्देश तंत्र के लिए, अगर अपन बात करते हैं डाइवर्जेंस की, तो यहाँ पे देखो आ, क्या लिखेंगे बताओ सिंपल सा, divergence of A vector is equal to अगर del vector dot A vector की बात करते हैं तो वन अपॉन में देखो क्या आएगा, H one H two H three. तो देखो एच वन का मान एक होता है, एच टू का मान रो होता है और एच थ्री का मान वन होता है। तो यहाँ पे देखो आ जाएगा रो। अंदर की तरफ बात करते हैं अपन तो डेल अपॉन में you one, del one का मान क्या होता है, डेल रो होता है, तो लिख दो रो। फिर उसके बाद में देखो ए वन है तो ए वन का मतलब क्या है, A rho. H two H three मतलब एच टू का मान रो है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई में रो लिख दो। प्लस में देखो वही डेल अपॉन में डेल you to का मान बताओ, डेल you to का मान मतलब डेल फाइव होता है और ए टू का मान मतलब ए फाइव होता है और एच वन एच थ्री मतलब वन होता है, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस में डेल अपॉन क्या करेंगे, डेल फाइव है ना हमारे पास, तो ये जाएगा डेल जेड आ जाएगा और उसके बाद में ए थ्री मतलब ए जेड और एच वन एच टू मतलब वही मल्टीप्लाई में रो कर देंगे। तो ये हो गया हमारे पास में सदिश क्षेत्र का डाइवर्जेंस। अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये तो आपको याद करना पड़ेगा भाई, देखो ये तो दोनों जुड़े हुए तो ऊपर वाले, तो अब ये तो आपको याद करना पड़ेगा। अब मेरे हिसाब से इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि अपन ने तीन चार बार ये काम कर लिया है और एक बार और करेंगे अभी तो किसके लिए, कार्टेशियन के लिए, कार्तीय निर्देश तंत्र के लिए। इसके बाद में हमारे पास में जो ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस का जो चक्कर है ना, ये ये निर्देश तंत्र का जो सिस्टम है वो अपना खत्म हो जाएगा। फिर अपना अगला टॉपिक पढ़ेंगे, नया टॉपिक पढ़ेंगे नया। तो इससे पहले अपन ने क्या पढ़ा, देखो देखो पहले पूरा तो कर लें इसको, फिर उसके बाद में बात करेंगे, बीच में बात करने लग जाते हैं किसी और टॉपिक की।
अब यहाँ पे बात करते हैं अपन, जैसे दसवां पॉइंट याद कर लेते हैं इसका। तो दसवां पॉइंट अगर मैं बात करता हूँ तो दसवां पॉइंट है वो कौन सा है बताओ। सदिश क्षेत्र का कर्ल की बात करते हैं अपन, क्या है? सदिश क्षेत्र का कर्ल। तो सदिश क्षेत्र का कर्ल, अब आपके मन में एक सवाल और आया होगा कि कर्ल को हिंदी में क्या बोलते हैं? तो कर्ल को हिंदी में बोलते हैं घूर्णकता, घूर्णकता बोलते हैं कर्ल को हिंदी में, घूर्णकता बोलते हैं। आप नॉलेज के लिए याद रख सकते हो इसको, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं कि सदिश क्षेत्र का कर्ल कैसे याद रखें, इसका फॉर्मूला क्या होता है। देखो सिंपल सी बात है, कर्ल होता है हमारे पास में, वो क्या होता है, ये होता है डेल डॉट में डेल। यहाँ पे आप देखो ये गलती नहीं करनी है आपको, डाइवर्जेंस में डॉट आता है और कर्ल में आता है क्रॉस, ठीक है। और A vector is equal to formula वही है, वन अपॉन में H one H two H three. Divergence और कर्ल में सेम रहेगा, लेकिन यहाँ पे जो कर्ल आता है वो हमारे पास डिटरमिनेंट फॉर्म में आता है, सारणिक फॉर्म में अपन को लिखा जाता है। और मैंने कल आपको बता दिया था यार, सारी ट्रिक बता दी थी मैंने आपको कि इसको याद करना है। देखो simple E one H one, ठीक है, ई वन एच वन के रूप में याद करना है। यहाँ पे सिंपल याद करना है डेल अपॉन में डेल you one, और यहाँ पे ए वन और एच वन के रूप में याद करना है। अब बताओ इसमें कोई दिक्कत है क्या? E one H one del del upon del U one और ए वन एच वन याद कर लो, उसके बाद में बना दो भाई। देखो देखो ई टू एच टू, ठीक है, ई थ्री एच थ्री, और यहाँ पे डेल अपॉन में del U three del U two और डेल अपॉन में डेल यू थ्री, और यहाँ पे देखो ए टू एच टू और ए थ्री ए थ्री और एच थ्री, ये बन गया हमारा। अब इसको अपन अगर बात करते हैं बेलनी फॉर्म में लिखते हैं तो कैसे लिखेंगे बताओ। कर्ल ए वेक्टर बराबर में देखो डेल क्रॉस में ए वेक्टर और वन अपॉन में क्या आ जाएगा, रो आ जाएगा, ठीक है। अंदर की बात करते हैं E one H one, E one H one मतलब देखो ई वन की जगह रखेंगे ई वन की जगह क्या रखेंगे बताओ, ई रो मतलब ई कैप रो, ठीक है। और यहाँ पे भी कैप लगा दो, इनके ऊपर एकांक सदिश है, ये यूनिट वेक्टर है, तो यहाँ पे ई रो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में अगर बात करें देखो मल्टीप्लाई वन आएगा और ई टू रखेंगे तो इसको थोड़ा नीचे घुमा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा देखो ई और रो कैप, और यहाँ पे एच टू का मान भी क्या होता है, रो होता है। और यहाँ पे क्या आएगा E three, E three cap, E three मतलब ई जेड, ई जेड और इसका मान वन होता है, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ बात करते हैं नीचे देखो डेल अपॉन में डेल यू वन का मतलब डेल रो, डेल अपॉन में डेल यू इसका होता है फाइव और इसका होता है डेल अपॉन डेल जेड, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखो ए वन का मान देखो ए रो एच वन का मान वन होता है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में ए फाइव एच टू का मान रो होता है और ए थ्री मतलब ए जेड और इसका मान वन होता है। तो ये हो गया हमारे पास कर्ल हो गया किसमें, बेलनी निर्देश तंत्र के लिए। अब बात करते हैं लास्ट एंड फाइनल पॉइंट, इतना पॉइंट बहुत है, ग्यारह पॉइंट है, अपन बात कर लेते हैं। ग्यारह जो पॉइंट अपने पास लाप्लास संकारक की बात करते हैं अपन। इसका फॉर्मूला भी थोड़ा सा डिफरेंट पड़ता है, लेकिन इसको भी मैंने आपको ट्रिक से याद करने के लिए कहा था। देखो याद करो एक बार, लाप्लास संकारक, इसको कैसे याद करोगे बताओ। इसको याद करने की भी ट्रिक मैंने दी थी। इसका जो सबसे सबसे पहली बात है, इसका फॉर्मूला होना चाहिए डेल स्क्वायर, आपको याद है तो डेल स्क्वायर होता है ये। अब इसका क्या होता है देखो वन अपॉन में देखो H one H two H three, यानी कि देखो डाइवर्जेंस में भी, कर्ल में भी और लाप्लास संकारक में भी आपको यहाँ पे वन अपॉन में H one H two H three भी। और इसके आगे आपको बताओ तो मैंने लांबिक वक्र निर्देश तंत्र में आपने पढ़ा हो, ईमानदारी से बताना आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पे इसके आगे भी पॉइंट थे दो, एक तो लाप्लास समीकरण था और एक था पाइसन समीकरण, उसमें भी one upon H one H two H three ही था अगर आपको याद हो तो। तो यहाँ पे ये कहानी हो गई हमारे पास वन अपॉन में H one H two H three. उसके बाद में देखो इसको ऊपर कर लेते हैं थोड़ा सा। अब देखो यहाँ पे अंदर का जो कहानी थी उसको थोड़ा ध्यान समझना, ठीक है। हमारे पास में जो डाइवर्जेंस था उसमें क्या था, डाइवर्जेंस में था कि डेल अपॉन में डेल you one और यहाँ पे A one H two H three इस प्रकार कहानी थी। लेकिन यहाँ पे भी देखो इस प्रकार ही है, थोड़ा समझो एक बार, डेल अपॉन में डेल you one है, ठीक है। फिर यहाँ पे ब्रैकेट बंद करेंगे अपन, ब्रैकेट बंद करने के बाद में यहाँ पे लिखेंगे सिंपल देखो एच वन, ठीक है, और यहाँ पे सिंपल लिखेंगे डेल अपॉन में डेल you one. इसमें कोई दिक्कत है क्या बताओ, इसमें कोई दिक्कत है, इसमें कोई दिक्कत है क्या? अब देखो यहाँ पे सिंपल इस प्रकार याद करोगे ना तो आपको याद रहेगा, ट्रिक के साथ में याद करो, याद रटने की कोशिश मत करो, बिल्कुल रटने की कोशिश मत करो, मैं पहले बोल रहा हूँ आपको। यहाँ पे देखो डेल अपॉन में डेल you one है तो डेल अपॉन में डेल you one आ जाएगा। उसके बाद में देखो यहाँ पे सिंपल ही कैसे याद करो कि यहाँ पे मैंने आपको बताया था, यहाँ पे लिखेंगे अपन एच टू एच थ्री, यहाँ पे देखो अपन आगे प्लस लिखेंगे, डेल अपॉन में डेल you to लिखेंगे पहले, ब्रैकेट बंद करेंगे, उसके बाद में you to है तो एच टू लिखेंगे, उसके बाद में सेम लिखेंगे यहाँ पे डेल अपॉन में डेल you to, और यहाँ पे क्या लिखेंगे देखो एच टू एच थ्री लिख दिया, यहाँ पे लिख देंगे एच वन एच थ्री लिख देंगे, प्लस में डेल अपॉन में डेल you three, और अंदर की तरफ लिखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखो अपॉन में लिखेंगे एच थ्री, और यहाँ पे लिखेंगे डेल अपॉन में डेल you three, और यहाँ पे लिखेंगे फिर एच वन एच टू। इस प्रकार आपको कोई नहीं बताएगा इतनी ईजी तरीके से, और बार बार इतना रिवीजन करवा दिया मैंने कि आपको अब तो बिल्कुल ऐसे मुंह जबानी याद हो जाना चाहिए। अब देखो इसी प्रकार अपन बात करते हैं, अगर यहाँ पे डेल स्क्वायर और यहाँ पे अगर अपन बेलनी निर्देश के लिए बात करते हैं तो वन अपॉन में क्या आ जाएगा रो, और यहाँ पे ब्रैकेट बंद कर देंगे, डेल अपॉन में देखो डेल you one है तो डेल डेल रो आ जाएगा। अंदर की तरफ बात करते हैं अपन, देखो एच टू एच थ्री अपन में एच वन, एच टू का मान कितना होता है रो होता है, मल्टीप्लाई में लिख देंगे डेल अपॉन में डेल रो हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। प्लस में डेल अपॉन में देखो हमारे पास क्या डेल you to है तो you to लिखेंगे तो you to का मान कितना है डेल हमारे पास कितना आ जाएगा फाइव आ जाएगा। उसके बाद में बात करते हैं एच वन एच थ्री की, तो इस पूरे का मान वन है और हमारे पास में डेल अपॉन में कितना आ जाएगा डेल you three का मान बताओ, you three का मान है फाइव हमारे पास। प्लस में यहाँ पे बात करते हैं डेल अपॉन में you three हमारे पास तो डेल जेड आ जाएगा, और हमारे पास में एच वन एच टू है तो यहाँ पे रो आएगा, अब अपॉन वन है तो यहाँ पे डेल अपॉन में डेल जेड आ जाएगा। अब बताओ इसमें कोई दिक्कत है क्या, खत्म। यानी कि ये हो गया हमारे पास में गोलीय निर्देश तंत्र के जो अभिलक्षण गुणधर्म है, दो या ढाई नंबर का सवाल आता है यहाँ पे, वो आपका कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे। इसी प्रकार अपन आगे चलते हैं, बिना किसी टाइम वेस्ट करें आगे चलते हैं और अब ज्ञात करते हैं किसके लिए, कार्तीय निर्देश तंत्र के लिए। कार्तीय निर्देश तंत्र के लिए ज्ञात करते हैं अब ये फॉर्मूला, ठीक है।
अब देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड है आज का, कार्तीय निर्देश तंत्र के अभिलाक्षणिक गुणधर्म बताइए। अब मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा, बस केवल लिखूँगा, क्योंकि आपको समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए एक परसेंट की भी। बस मेरा काम केवल लिखने का है, मैं लिख दूंगा और आपको केवल समझ लेना है। और नोट्स मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिए हैं टेलीग्राम पे, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पे अल्टीमेट तरीके से समझते हुए चलिए। ये अपना काम है। मैं लिख रहा हूँ फटाफट, बोलूँगा नहीं एक परसेंट भी, बस केवल फटाफट लिखूंगा और फटाफट। देखो सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास निर्देशांक का, ठीक है, फटाफट लिखेंगे अब निर्देशांक। तो you one, you to और you three. अब बताओ कार्तीय में you one you to का मान कितना होता है, एक्स वाई जेड, बिल्कुल सही है। पॉइंट नंबर सेकंड है एकांक सदिश। एकांक सदिश क्या होता है बताओ, देखो E one E two E three, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो E cap X E cap, यहाँ पे कैप तो लगा दो, ई कैप वाई और ई कैप जेड। इसके बाद में देखो इसके अलावा यहाँ पे इसको लिख सकते हैं एक्स कैप वाई कैप और जेड कैप। इसके अलावा भी यहाँ पे एकांक सदिश में क्या लिख सकते हैं अपन, देखो आई कैप जे कैप और के कैप, ये जानते हो आप, बिल्कुल सिंपल सी बात है। तीसरा पॉइंट हमारे पास किसका है, अदिश गुणांक का। तो अदिश गुणांक के लिए ये मैंने प्रूफ करवा दिया है, पूरे जितने क्वेश्चन सारे प्रूफ करवा दिए मैंने, H one H two H three, यानी कि देखो एच एक्स अगर एच वाई और एच जेड की बात करें तो देखो कितना आया था, वन वन वन, कर लिया था प्रूफ ये। चौथा पॉइंट बात करते हैं अपन रेखीय अल्पांश की बात करते हैं। तो रेखीय अल्पांश क्या होता है बताओ भाई, सिंपल सी बात है, D L one, D L one बराबर होता है हमारे पास एच वन और डी you one. अब बताओ फटाफट, तो यहाँ पे अगर इसके इस प्रकार अपन डी एल टू और H two D U two लिख देंगे और डी एल थ्री और यहाँ पे लिख देंगे H three D U three. तो यहाँ पे अगर डी एल वन की बात करें तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो D L X, H one का मान वन और डी you x मतलब डी एक्स सिंपल, ठीक है। यहाँ पे डी एल टू है तो डी एल वाई आ जाएगा और यहाँ पे एच टू का मान वन है तो डी वाई आ जाएगा, यहाँ पे D L Z X O Z और यहाँ पे वन और डी जेड आ जाएगा, सिंपल। <clears throat> इसी प्रकार अपन आगे बात करें फिफ्थ पॉइंट की। फिफ्थ पॉइंट क्या कहता है हमारा, पृष्ठीय अल्पांश। इतना अच्छी तरीके से कोर्स करवा रहा हूँ ना आपको, मतलब अगर आप कहीं पे पैसे देकर भी आप इस प्रकार कोर्स पढ़ोगे ना तो वहाँ पे भी आपको इस प्रकार का जो मटेरियल, स्टडी मटेरियल है वो आपको नहीं मिलने वाला है। इस प्रकार का एक्सप्लेनेशन आपको कोई नहीं करेगा, इतनी गारंटी मेरी है, ठीक है।
तो यहाँ पे अपन बात करते हैं, देखो डी एस हमारे पास है सिंपली, और देखो मैंने लिखा था एच वन एच टू और हमारे पास D U one D two और डी एस बराबर देखो यहाँ पे मैं समझाऊंगा अभी एच टू और H two H one H two H two H one H three कर लो भाई, बात बराबर ये है D U one D U three और डी एस बराबर में हमारे पास देखो एच टू एच थ्री कर लो तो डी यू टू और डी यू थ्री. अब यहाँ पे कैसे रखा था देखो एच वन एच टू है तो एच थ्री आ जाएगा, यहाँ पे अपन बात करते हैं तो एच वन एच थ्री है तो एच टू आ जाएगा और एच टू एच थ्री है तो एच वन आ जाएगा, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे देखो डी एस थ्री मतलब डी जेड बराबर एच वन एक है हमारे पास तो डी वही एक्स है और डी वाई है, डी एस टू मतलब डी एस टू का मतलब है डी एस वाई है, ठीक है। एच वन एच थ्री मतलब वही वन है और हमारे पास में डी एक्स है और डी जेड है और इसका मान कितना है देखो डी एस जेड है, जेड नहीं X, D X D X D S X है और हमारे पास इसका मान एक है और यहाँ पे इसका मान कितना आ जाएगा देखो डी वाई और डी जेड। खेल खत्म, पाँच पॉइंट कंप्लीट। छठा पॉइंट लिखेंगे, फटाफट लिखेंगे। छठा पॉइंट क्या है हमारे पास, छठा पॉइंट में यहीं लिख देता हूँ मैं नीचे, ठीक है। क्या आ जाएगा देखो सिंपल सा आयतन अल्पांश, आयतनीय अल्पांश। और आपने देखो यार मैंने थंबनेल के लिए बोला था कमेंट करने के लिए, आपने करा ही नहीं कमेंट किसी ने भी, तो थंबनेल के लिए कमेंट करो यार, अच्छा लगा कि नहीं लगा, कैसा क्या रिव्यू है, आपने एक भी रिव्यू नहीं दिया आपने किसी ने भी, ठीक है, तो उसको ज़रूर देना, ठीक है। तो यहाँ पे अपन डी टू की बात करते हैं, हमारे पास देखो एच वन है, एच टू है, एच थ्री है और डी यू वन है, डी यू टू है और डी यू थ्री है, ठीक है। तो डी टू बराबर हमारे इसका सबका मान एक है, डी एक्स डी वाई और डी जेड, खेल खत्म। से, सेवन पॉइंट निकालेंगे, फटाफट निकालो भाई। सातवां पॉइंट क्या है सभी बोलो, अवकल संकारक का है, किसका है? आप तो देखो मैं बोलूँगा नहीं, मतलब रट गया होगा ये फॉर्मूला, इतनी बार मैंने पढ़ा दिया अवकल संकारक का फॉर्मूला। डेल बराबर क्या होता है बताओ, ई वन अपॉन में H one del U one और डेल तो लगाओ यहाँ पे, प्लस में ई टू अपॉन में एच टू डेल अपॉन में डेल यू टू प्लस में ई थ्री अपॉन में एच थ्री डेल अपॉन में डेल यू थ्री। यहाँ पे सिंपली बात करते हैं तो डेल बराबर क्या होता है देखो, डेल बराबर हमारे पास में अगर अपन बात करें ई वन अपॉन में एच वन की बात करें, ठीक है, तो एक बात तो मुझे बताओ, यहाँ पे अगर अपन बात करें सिंपली, अगर यहाँ पे मैं सीधा लिख दूँ, देखो ई वन, देखो H one H two H three का मान वन होता है और ई वन ई टू, यहाँ पे कैप तो लगाओ यार, कैप लगाना मैं भूल जाता हूँ लेकिन आपको लगाना ज़रूरी है। E one E two E three लगा आपने देखा था लास्ट में जो हमारे पास में इकाई सदिश था, एकांक सदिश था, वो क्या था, आई कैप था कि नहीं था बताओ, आई कैप डेल अपॉन में डेल एक्स प्लस में जे कैप डेल अपॉन में डेल वाई प्लस में के कैप डेल अपॉन में डेल जेड। याद करो वो दिन, जब अपन ने फर्स्ट ईयर में ये फॉर्मूला पढ़ा था, आपने कार्तीय निर्देश तंत्र के रूप में हमने अवकल संकारक का फॉर्मूला पढ़ा था। हमने किसमें पढ़ा था, जो हमारे पास में, हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक्स थी और वहाँ पे क्या थी बताओ, वहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स थी। वहाँ पे जो हमारे फर्स्ट ईयर में जो बुक चलती थी इसी प्रकार इलेक्ट्रॉनिक्स की तरह, तो वहाँ पे हमने फिजिक्स में पढ़ा था इस प्रकार का फॉर्मूला, अवकल संकारक का फॉर्मूला। याद करो यार, याद होगा वैसे आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं आगे, आगे चलते हैं एट्थ पॉइंट पर। एट्थ पॉइंट क्या कहता है हमारा, अदिश गुणांक का है, अदिश गुणांक का फॉर्मूला है। तो फटाफट बताओ क्या करते हैं, सिंपली डेल फाई से यहाँ पे अपन इसको कर देते हैं मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पे कोई फाई का है नहीं हमारे पास में कोई फलन, तो यहाँ पे फाई लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे देखो सिंपल सा अपन बात करते हैं, सिंपल यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पे आ, क्या हो जाएगा, डेल फाई बराबर हमारे पास में ग्रेडियंट ही होता है वही अदिश गुणांक, तो यहाँ पे ग्रेडियंट लगा देना, आपको दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंपली देखो i cap del phi upon में डेल एक्स प्लस में j cap del phi upon में डेल वाई प्लस में k cap del phi upon में डेल जेड। फिजिक्स को रटने की कोशिश मत करो, क्योंकि कई बच्चे मतलब रटते हैं फिजिक्स को, तो उनको अभी तक ये समझ नहीं आया होगा कि यहाँ पे अपन ने जो फाई है ना इसको ऐप से रिप्लेस क्यों नहीं किया। कई बच्चे होते हैं ऐसे, मतलब उनको ये पता नहीं कि जो फाई है ना फाई, इसको यहाँ पे ऐप से रिप्लेस क्यों नहीं किया। तो मैं बता दूँ आपको, कोई दिक्कत नहीं है, आप मेहनत कर रहे हो, अच्छी बात है, मैं आपको सलाम करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बात करते हैं, हमारे पास जो ये फाई है, ये फाई है, ये इसलिए रिप्लेस नहीं किया क्योंकि हमारे पास में जो निर्देशांक है वो एक्स वाई जेड के रूप में है और यहाँ पे हमें उसको पहचानने में कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं है, इसलिए अपन ने इसको चेंज यहाँ पे नहीं किया है। आगे बात समझ में। अब बात करते हैं कौन सा पॉइंट है हमारा, अगला जो पॉइंट है सातवां आठवां नौवां पॉइंट है हमारे पास, वो है हमारे पास सदिश क्षेत्र का डाइवर्जेंस। सदिश क्षेत्र का डाइवर्जेंस, अब फटाफट फॉर्मूले बोलो सारे। डाइवर्जेंस, डाइवर्जेंस, तो फॉर्मूला मैंने आपको याद करवा दिया था अभी ट्रिक के माध्यम से। देखो divergence of A vector is equal to del dot में ए वेक्टर है हमारे पास में। तो बताओ क्या आएगा, देखो सिंपल सी बात है, हमारे पास फॉर्मूला था वन अपॉन में H one H two H three del upon में del U one A one H two H three plus में डेल अपॉन, ये फॉर्मूला रट जाना चाहिए आपको अब, A two H one H three और प्लस में डेल अपॉन में डेल you three और ए थ्री और एच टू एच वन, बात बराबर ये हो तो कैसे लिख लो आप। तो यहाँ पे बात करते हैं अब किसके लिए, कार्तीय निर्देश तंत्र के लिए बात करते हैं। तो divergence of A vector is equal to यानी कि डेल वेक्टर डॉट में ए वेक्टर बराबर में देखो वन अपॉन में एच वन एच टू मतलब वन आता है इसकी वैल्यू, तो वन को तो लिखो ही मत, तो क्या मतलब है। तो यहाँ पे डेल अपॉन में डेल you one का मतलब डेल एक्स, ठीक है, और ए एक्स इन सब का मान कितना है वन है, प्लस में वही डेल अपॉन में डेल यू जेड का मतलब यू टू है तो वाई आएगा और यहाँ पे आ जाएगा ए वाई आ जाएगा, प्लस में डेल अपॉन में क्या आ जाएगा डेल जेड आ जाएगा और यहाँ पे डेल जेड यहाँ पे आ जाएगा ए जेड आ जाएगा गुणांक में और खेल खत्म है। तो ये आनी कहानी खत्म हो गई अपनी सदिश क्षेत्र का डाइवर्जेंस की खत्म। उसके बाद में दसवां पॉइंट था हमारा, क्या था, दसवां पॉइंट था हमारे पास सदिश क्षेत्र का कर्ल, सदिश क्षेत्र का कर्ल। तो सदिश क्षेत्र का कर्ल क्या होता है भाई बताओ फटाफट। तो कर्ल ऑफ ए वेक्टर बराबर देखो यहाँ पे लिखते हैं अपन क्रॉस आता है वेक्टर में, तो यानी देखो वन अपॉन में H one H two H three, H one H two H three और यहाँ पे लिखते हैं अपन अंदर में E one cap H one, E two cap H two और E three cap H three. यहाँ पे लिखते हैं डेल अपॉन में del U one, del upon में डेल यू टू और डेल अपॉन में डेल यू थ्री. यहाँ पे लिखते हैं अपन नीचे की तरफ, यहाँ पे क्या लिखेंगे देखो सिंपल सी बात है, A one H one A two H two A three H three. इसी के बराबर में अगर इसकी वैल्यू लिख दूँ मैं तो देखो one upon H one H two H three की मतलब वन है यहाँ पे, और यहाँ पे अंदर की बात करें अपन अंदर की तरफ तो ई वन, ई वन क्या है हमारे पास देखो आई कैप जे कैप और के कैप। डेल अपॉन में बात करेंगे डेल एक्स, डेल अपॉन में डेल वाई और डेल अपॉन में डेल जेड, ठीक है। यहाँ पे अंदर बात करेंगे देखो ए एक्स ए वाई और ए जेड, खेल खत्म। लास्ट जो पॉइंट है हमारा वो कौन सा है, इसका है कौन सा पॉइंट है बताओ, हाँ अपना है लाप्लास संकारक का है। अब लाप्लास संकारक काम आप करोगे, ये काम आप करोगे, मैं नहीं करूँगा, मैं नहीं करूँगा। आप लिख लेना, बिल्कुल फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है, कॉपी पेस्ट करना है पीछे से, और वहाँ पे आपको सिंपली जहाँ पे आपको एच दिखे वहाँ पे वन रखना है, एच टू दिखे वहाँ पे वन रखना है, एच थ्री दिखे वहाँ पे भी वन रखना है, ठीक है। और ए वन की जगह ए एक्स, ए टू की जगह ए वाई और ए थ्री जगह ए जेड रखना है, बस ये काम करना है अपन को सिंपली। तो एक बात मुझे बताओ कि यहाँ पे अभी तक अपन ने यहाँ पे आठ क्लास ले ली हैं किसकी, Mathematical physics की। सबसे पहले तो कमेंट में ये लिखना कि आपको धमाकेदार मज़ा आया है या नहीं आया है, सबसे पहले ये बताओ, क्योंकि यहाँ पे इतनी अच्छे तरीके से मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जहाँ पे आपको पेड प्रमोशन मैं बोल रहा हूँ आपको जो फीस दे के भी आपको कोचिंग क्लासेज में नहीं पढ़ाया जाता, क्योंकि कोचिंग क्लासेज में ये है कि एक तरीके से देखा जाए तो भ्रम पैदा हो चुका है कि यहाँ पे बीएससी में अपन पैसे देकर पढ़ेंगे तो ही अच्छी परसेंटेज बनाएंगे, भाई कोचिंग क्लास करेंगे तो ही अच्छा रहेगा। लेकिन भाई देखो आपको मैटर चाहिए है तो मैटर आपको एक नंबर प्रोवाइड करवा रहा हूँ मैं यहाँ पे, इससे बढ़िया मैटर आपको कहीं पे नहीं मिलेगा। और वही बात मैं आपको डेली क्लासेज में बोलता हूँ कि यहाँ पे आपको खुद का एनालाइसिस करना ज़रूरी है, क्योंकि आपका खुद का एनालाइज आप नहीं करोगे तो आपको यहाँ पे आ, कोर्स है उसको सेलेक्ट करने में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी। कैसे? मतलब कोर्स सेलेक्ट करने का मतलब क्या है कि आप कितना कोर्स आपको या कितना सिलेबस आपको कवर करना है, यानी कि आपको फिफ्टी परसेंट करना है या सिक्सटी करना है। वही बात है परसेंटेज की, डेली बात बोलता हूँ मैं ये कि अगर आपको मान लो सेवेंटी बनानी है तो आपको जैसे सेवेंटी परसेंट कोर्स करना पड़ेगा, यानी कि अपनी चार यूनिट है तो दो कर लो काफ़ी है, दो नहीं तो ढाई कर लो। तो इस प्रकार आपको परसेंटेज के हिसाब से आपको मैनेज करनी पड़ेंगी यूनिट। आगे बात समझ में? तो ये इस प्रकार पढ़ोगे बीएससी में तभी आपकी अच्छी परसेंटेज बनेगी, अन्यथा आप अगर कमज़ोर स्टूडेंट हो, अब देखो यार बिल्कुल सही बात है, सत्य है कि कोई सा भी क्षेत्र ले लो आप, कमज़ोर तो होता ही है और इंटेलिजेंट भी होते हैं। तो जो कमज़ोर स्टूडेंट होते हैं वो भी क्या करते हैं कि परसेंटेज बनाने के चक्कर में, मतलब वो भी सोचते हैं हाँ भाई बिल्कुल आप सही बात है, आप मेहनत करते हो, लेकिन जो भाई कमज़ोर होते हैं ना स्टूडेंट, वो क्या है कि वो भी मतलब जो अच्छे स्टूडेंट होते हैं पढ़ने में उनकी तुलना कर लेते हैं और तुलना करने के बाद में वो भी पूरा सिलेबस कवर करने की सोचते हैं, लेकिन उनको ये पता नहीं है कि अपन पूरा सिलेबस कवर नहीं कर पाएंगे, ये बात है साफ सी। तो उसकी बजाय आप क्या करो कि आप पूरे सिलेबस को ना देखकर आप केवल ये समझो कि फिजिक्स में हमारे पास दो यूनिट हैं, मैथ में भी हमारे पास दो यूनिट है और हमारे पास जो तीसरा सब्जेक्ट केमिस्ट्री हो चाहे कोई से भी हो उसमें भी हमारे पास दो ही यूनिट हैं। तो आप तीनों को अगर आप दो दो यूनिट अभी आप अच्छे तरीके से कर लेते हो एकदम फंटेस्टिक तरीके से, मतलब इस प्रकार पढ़ लो कि दो यूनिट में से कहीं से भी आ जाए क्वेश्चन अपन कर देंगे, चाहे दो यूनिट के अंतर्गत अपन कोई इंटेलिजेंट बंदा है उससे भिड़ा लो, हम वहाँ पे भिड़ने के लिए तैयार हैं। इस प्रकार आप तैयारी करोगे दो यूनिट की तो फिर भी आपकी परसेंटेज है वो काफ़ी, आप सिक्सटी सेवेंटी सेवेंटी तक आप परसेंटेज बना सकते हो दो यूनिट पढ़ के भी। जबकि या फिर आप चार यूनिट अगर पढ़ते हो तो चार यूनिट के सिलेबस के चक्कर में आप सोचते हो कि हमारे पास देखो अभी तो तीसरी नहीं पढ़ी है, चौथी भी नहीं पढ़ी है, फिर आपका दिमाग ख़राब और फिर आप यहाँ पे पहली दूसरी भी नहीं पढ़ पाते ढंग से, इसकी गारंटी। और इसके चक्कर में बच्चा फेल हो जाता है। तो फेल होने के बजाय आप अगर इस पैटर्न को फॉलो करोगे, इस पैटर्न को फॉलो करोगे कि आप केवल दो यूनिट पढ़ लो, आपको तीसरी यूनिट टच भी नहीं करनी है, आप टच भी नहीं करनी है, और आप आराम से सेवेंटी परसेंट बना सकते हो, सिक्सटी फाइव से सेवेंटी परसेंट। तो फिर आपको क्या बुराई है इसमें बताओ, क्या बुराई है इसके अंतर्गत? तो इस तरीके से अगर स्मार्टली तरीके से अगर स्टडी करोगे तो आराम से बिना कम मेहनत में भी अच्छी परसेंटेज आप बना सकते हो, ये गारंटी है। और फिर अगर आपको यहाँ पे सेवेंटी से आगे के लिए मेहनत करनी है तो फिर आपको पूरा कवर करना पड़ेगा, देखो फिर वो बात अलग है। लेकिन फिर यहाँ पे भी आप क्या कर सकते हो, एक कंडीशन को अप्लाई कर सकते हो कि हमारे पास में यदि आप अस्सी बनाना चाहते हो ना, एट्टी परसेंट बनाना चाहते हो, आपका टारगेट ये है, भाई प्रत्येक बच्चा है वो एट्टी बनाना चाहता है, अस्सी बनाना चाहता है, लेकिन स्टेप बाय स्टेप पढ़ोगे तो अच्छा रहेगा। आप अगर एट्टी बनाना चाहते हो तब भी आपको वही स्टेप फॉलो करना पड़ेगा, यानी कि सबसे पहले तो आपको वही दो यूनिट तैयार करो। आप भी आप खुद को स्मार्ट मत समझो, खुद को स्मार्ट मत समझो कि आप भी आप भी सबसे पहले आप वो दो यूनिट है उनको तैयार करो। दो यूनिट तैयार करने के बाद में अगर आपका दिमाग अच्छा है, लेवल अच्छा है आपके दिमाग का, यानी कि आप पढ़ सकते हो, आपकी कैपेसिटी अच्छी है, तो फिर आगे बढ़ो। यानी कि पहले जो अपना काम है वो दो यूनिट का है, तो दो यूनिट तो आपको पहले पढ़नी पड़ेंगी। बस दो यूनिट पढ़ पहले पढ़ो, उसको कंप्लीट कर लो, उसमें से कुछ भी आपसे पूछ लिया जाए तो आप उसको बता दो, ये आपका होना चाहिए, तब जाके आप वहाँ पे दो यूनिट से आगे बढ़ो। तो ये देखो, ये ज्ञान की बातें हैं और आपको बताना ज़रूरी है, क्योंकि इससे आप अगर आप आ, इसको अगर आप नहीं जानोगे ना तो फिर आपका जो काम है वो बिल्कुल अधूरा रह जाएगा। भाई स्टडी है, अपना स्टडी पढ़ाना है, वो तो अपना ही काम पढ़ाने का, लेकिन उसके अलावा जो नॉलेज है, एक्स्ट्रा नॉलेज है, ये देना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके बिना स्टूडेंट है ना, अगर एक गाइडलाइन अगर स्टूडेंट को नहीं दी जाएगी तो फिर इसके बिना भी वो यहाँ पे सक्सेस नहीं हो सकता। आगे बात समझ में? तो ये कहानी है। अब इस तरीके से पढ़ोगे तो अच्छे तरीके से नंबर लाओगे और अच्छी परसेंटेज बनेगी। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, और अगले वीडियो लेक्चर में अपन एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, इंटरेस्टिंग टॉपिक स्टार्ट करेंगे और मज़ा आएगा पढ़ने में। इसी प्रकार जुड़े रहिए हमारे साथ में और मज़े से पढ़ते रहिए। मैंने आपको बोले बोल रहा हूँ, आपको इस प्रकार लगेगा नहीं कि हम यहाँ पे फिजिक्स पढ़ रहे हैं, अपन यहाँ पे इंजॉय कर रहे हैं। एक तरीके देखा जाए तो इंजॉय कर रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पे कनेक्ट करवाओ आप, भाई सब्सक्राइब करवाओ चैनल को, और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पे जुड़ो और मज़ा आएगा फिर आपको पढ़ने में, इंटरेस्ट आएगा, ठीक है।